Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं The Bacchae. इस प्ले को लिखा है ग्रीक ट्रेजेडी राइटर यूरिपिडीज ने। इस प्ले को फर्स्ट टाइम 405 बीसी में प्रीमियर किया गया, यानी कि यूरिपिडीज की डेथ के एक साल बाद। ये ट्रेजेडी एक्चुअल में मिथ ऑफ किंग पेंथियस के बारे में है। ये ट्रेजेडी क्या है, इसकी स्टोरी पढ़ते हैं और उसके बाद हम इसका एनालिसिस करेंगे। The Bacchae by Euripides. Dionysus, god of wine, prophecy and fertility, अपनी बर्थ प्लेस यानी थीब्स पहुंचता है। वो वहां अपनी माँ का बदला लेने के लिए आता है और थीब्स के लोगों को सज़ा देने आता है। डायनेसस जियस का बेटा है। उसकी माँ सेमली, जो कि थीबन किंग कैडमस की बेटी थी, उसका जियस के साथ अफेयर हो जाता है, जिसके नतीजे में वो प्रेग्नेंट हो जाती है। जब जियस की बीवी हीरा को पता चलता है तो वो धोखे से जियस को आसमान से बिजली गिराने का बोलती है, जिसके नतीजे में सेमली झुलस कर मर जाती है। लेकिन जियस अपने बेटे यानी डायनेसस को बचा लेता है। सेमली की फैमिली सोचती है कि सेमली को एक नाजायज़ ताल्लुक़ रखने की सज़ा मिली है, जिसके नतीजे में वो मर गई। डायनेसस उनसे बदला लेने के लिए कई सालों बाद थीब्स लौटता है। वो एक इंसान की शक्ल में अपने बैंड यानी बैकेंट्स के साथ शहर में दाखिल होता है। सैमली के वालिद यानी कैडमस ने अपने बुढ़ापे के बाइस बादशाहत अपने ग्रैंडसन यानी पेंथियस के हवाले कर दी है और पेंथियस अब थीब्स का बादशाह है, जो अपने लोगों को डायनेसस गॉड की पूजा करने से रोकता है। डायनेसस थीब्स पहुंचते ही सबसे पहले सेमली की बहनों को पागल कर देता है, जो सिथेरियन माउंटेन की तरफ चली जाती हैं और वहाँ पागलपन की हालत में डायनेसस गॉड की पूजा करती हैं। पेंथियस जब ये देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है। उसे लगता है कि औरतों का इस तरह मगन होकर जंगल की तरफ निकल जाना कानून के खिलाफ है और वो इन सब का जिम्मेदार डायनेसस और उसके बैंड को ठहराता है और अपने सिपाहियों को हुक्म देता है कि वो उनको पकड़ कर लाएं। जब सिपाही उन्हें पकड़कर पेंथियस के सामने लाते हैं तो पेंथियस डायनेसस को मारने का हुक्म देता है, लेकिन ऐसा करना नामुमकिन हो जाता है। जब पेंथियस डायनेसस पर पहला वार करता है तो वो बुल की शक्ल ले लेता है और दूसरे वार में एक साया बन जाता है। पेंथियस वार कर ही रहा होता है कि अचानक ज़लज़ला आ जाता है और पूरा महल तबाह हो जाता है। पेंथियस को ये सब देखकर बहुत मायूसी होती है, वो बहुत मायूस हो जाता है। डायनेसस उसे घुटने टेकने का कहता है, लेकिन पेंथियस ऐसा नहीं करता। उसी दौरान एक गवाला वहां पहुंचता है और वो पेंथियस को बताता है कि औरतें जंगल में मगन जिंदगी गुजार रही हैं। वो दूध, शहद, शराब और मौसीकी की धुन में पुरसकून रह रही हैं वहां पर।
लेकिन जब वो गवाला को देखती हैं तो तैश में उसकी तरफ दौड़ती हैं और वो बहुत मुश्किल से जान बचाता है। उनमें पैंथियस की माँ अगावे भी शामिल है। पैंथियस को ये सुनकर उन्हें देखने का तजस्सुस होता है। डायनेसिस इसका फ़ायदा उठाता है और वो पैंथियस को उन पागल औरतों को देखने की ऑफ़र करता है। वो पैंथियस को एक औरत का रूप लेने का कहता है। वो पैंथियस को जंगल लेकर जाता है, जहां पैंथियस एक दरख्त पर बैठकर उन औरतों को देखने की कोशिश कर रहा होता है कि अचानक उन औरतों की नज़र पैंथियस पे पड़ जाती है। डायनेसिस उन्हें पैंथियस पर हमला करने का हुक्म दे देता है। सब औरतें पैंथियस पर हमला कर देती हैं और उसे घसीटते हुए ज़मीन पर ले आती हैं। पैंथियस अपनी माँ के सामने इल्तजा करता है कि उसे छोड़ दे, लेकिन वो पागलपन की हालत में अपने बेटे को कत्ल कर देती है। अगावे पैंथियस के सर के साथ घर वापस पहुंचती है और वो लोगों को दिखाती है कि उसने शेर का शिकार किया है और उसका सर काट दिया है। बूढ़ा कैडमस अपनी बेटी के पास जाता है और उसको होश में लाते हुए बताता है कि उसने क्या कर दिया, जिस पर अगावे चीखना शुरू कर देती है। कैडमस उसे बताता है कि गॉड डायनेसिस ने उसकी फैमिली को सज़ा दी है, जिस पर डायनेसिस अपनी असली हालत में उनके सामने आता है। वो अगावे को थीब्स से निकाल देता है और कैडमस और उसकी बीवी को सांप बना देता है और यहाँ पर यह प्ले ख़त्म हो जाता है। The Bacchae. Analysis में हम सबसे पहले देखते हैं प्लॉट कंस्ट्रक्शन। प्ले के स्टार्ट में यानी इंट्रोडक्शन में हम देखते हैं कि डायनेसिस गॉड जो है वो थीब्स वापस पहुंचता है कई सालों के बाद अपनी माँ का बदला लेने के लिए। वो कैडमस और उसकी फैमिली से अपनी माँ का बदला लेता है कि किस तरह से उस, उन्होंने उसकी माँ का जो नाम है वो ख़राब किया है थीब्स के अंदर। उसके बाद हम देखते हैं राइजिंग एक्शन। राइजिंग एक्शन में हम देखते हैं कि थीब्स की औरतों को डायनेसिस पागल कर देता है और उसे जंगलों की तरफ भेज देता है अपनी पूजा के लिए। उसके बाद पेंथियस इस सब का जिम्मेदार ठहराता है डायनेसिस और उसके बैंड को, और वो उनको बुलाता है अपने पैलेस, जहां वो उन पर वार करता है। देन गवाला आता है पेंथियस के पास और उसे बताता है कि किस तरह से औरतें जंगलों में मगन जिंदगियां गुजार रही हैं। उसके बाद है क्लाइमैक्स। क्लाइमैक्स में हम देखते हैं कि पेंथियस दिलचस्पी जाहिर करता है कि वो उन पागल औरतों को देखना चाहता है, जिस पर वो जंगलों की तरफ जाता है और दरख्त पर चढ़कर औरतों को देखने की कोशिश करता है। जब औरतें उसको देखती हैं तो घसीटते हुए ज़मीन पर लेकर आती हैं और उस पर हमला कर देती हैं और उसे कत्ल कर देती हैं। उसके बाद है फॉलिंग एक्शन। फॉलिंग एक्शन में हम देखते हैं कि अगावे पेंथियस का सर लेकर थीब्स पहुंचती है और वो लोगों को बताती है कि उसने शेर का शिकार किया, लेकिन जब वो होश में आती है तो वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देती है। और एंडिंग में हम देखते हैं कि अगावे को डायनेसिस जो है थीब्स से निकाल देता है और कैडमस और उसकी बीवी को सांप बना देता है। तो ये है complete plot of The Bacchae. Plot construction के बाद हमारे पास है थीम्स। इस प्ले के अंदर नंबर वन थीम है रिलीजियस बिलीफ्स।
प्ले के अंदर हम देखते हैं कि डायनेसिस गॉड थीबन जो सिटीजन्स हैं उनको सज़ा ही इस चीज़ के देता है कि वो उसकी पूजा नहीं कर रहे, मतलब उसको मानने से मना कर रहे हैं। पेंथियस जो है वो लोगों को मना करता है कि वो डायनेसिस गॉड की पूजा करेंगे, जिसकी वजह से वो गुस्से में आकर लोगों को सज़ा देता है। जब वो थीब्स वापस पहुंचता है तो वो देखता है कि लोग जो हैं वो पेंथियस के मुताबिक चल रहे हैं, ना कि डायनेसिस गॉड के मुताबिक। तो रिलीजियस बिलीफ्स जो है वो नंबर वन पर है इसके अंदर थीम। और कोरस भी प्ले के अंदर कहते हैं कि जो लोग खुदा के बनाए हुए रस्तों के मुताबिक चलते हैं वो अपने राइट्स यानी अपने हकूक़ हासिल कर लेते हैं, और जो लोग ख़िलाफ़ चलते हैं उनको उसकी सज़ा मिलनी चाहिए। तो religious belief is the central theme. उसके बाद नंबर टू पर है ड्यूअलिटी एंड डिस्गाइज। हम प्ले के अंदर देखते हैं डबल फेसेस। डायनेसिस जब थीब्स पहुंचता है तो वो एक आम इंसान की शक्ल में पहुंचता है और लोगों के सामने और पेंथियस के सामने जाता है। जब वो गॉड होता है तो वो अपनी पावर को शो करता है, लेकिन जब वो आम इंसान होता है तो वो बहुत अच्छे इंसानों की तरह बिहेव करता है। तो इस तरह से हम ड्यूअलिटी को देखते हैं डायनेसिस के अंदर। उसके अलावा पेंथियस, पेंथियस एक बहुत पावरफुल बादशाह है। वो अपनी हर बात मानता है और लोगों को अपने मुताबिक चलाता है, लेकिन वो डायनेसिस की बातों में आ जाता है और औरत बनकर जंगल की तरफ चला जाता है, जिसकी वजह से वो मारा जाता है। तो इसके अंदर भी हम ड्यूअलिटी को देखते हैं। ये सेकंड थीम है इस प्ले का। नंबर थ्री पर हम देखते हैं वायलेंस। ग्रीक ट्रेजेडीज और प्ले के अंदर वायलेंस बहुत कॉमन है। मतलब हम देखते हैं कि वायलेंस को as a central theme create किया जाता है ट्रेजेडीज़ के अंदर, ताकि जो ऑडियंस है उनकी सिंपथीज हासिल की जा सके। जैसा कि पेंथियस का मर्डर, उस एक्शन को स्टेज पर दिखाया नहीं जाता, लेकिन ऑडियंस को बताया जाता है कि किस तरह से पेंथियस का मर्डर हुआ है और उसका सर काट दिया गया है। तो ऑडियंस की जो सिंपथी है वो पेंथियस के साथ होती है। वायलेंस सेंट्रल थीम होता है ग्रीक ट्रेजेडीज़ का। तो ये थ्री मेन थीम्स हैं इस प्ले के अंदर। थीम्स के बाद है टाइटल ऑफ द प्ले। इस प्ले का टाइटल है The Bacchae. इस प्ले का सेंट्रल कैरेक्टर है डायनेसिस, जिसे हम गॉड ऑफ वाइन कहते हैं। कहा जाता है कि डायनेसिस गॉड अपने साथ बहुत सारी औरतों को रखता था जिन्हें बैकाई कहा जाता था। उन औरतों का काम होता था डायनेसिस को शराब यानी वाइन प्रोवाइड करना, जब चाहे जितनी चाहे। मतलब ये कि बैकाई औरतों का एक ग्रुप था जो डायनेसिस गॉड के साथ रहता था और उसे वाइन प्रोवाइड करता था। इसलिए हम प्ले के अंदर भी देखते हैं कि डायनेसिस थीब्स पहुंचते ही औरतों को सबसे पहले मगन करके जंगल में भेज देता है।
जहां वो शराब के नशे में मगन रहकर डायनेसिस की पूजा में लगी रहती हैं। तो ये है इस प्ले का title the Bacchae, a group of women. अब सवाल पैदा होता है who is the tragic hero in the play, मतलब प्ले के अंदर ट्रेजिक हीरो कौन है? तो डेफिनेटली पेंथियस जो कि एंटागनिस्ट है इस प्ले का, वो है ट्रेजिक हीरो, क्योंकि वो डायनेसिस गॉड की पूजा करने से मना कर देता है, इसलिए उसको कत्ल कर दिया जाता है। और इसकी वजह से ही इस प्ले को एक ट्रेजेडी भी कहा गया है, क्योंकि पेंथियस का ट्रेजिक फ्लॉ क्या था कि उसने डायनेसिस गॉड की पूजा करने से इनकार किया था और इसकी वजह से उसको सफ़र करना पड़ता है और वो मर्डर हो जाता है, यानी उसका कत्ल कर दिया जाता है। तो इस वजह से इस प्ले को हम ट्रेजेडी कहेंगे और पेंथियस को ट्रेजिक हीरो। तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।